तो दोस्तों ये है जलेड का बॉलेश्टिक टर्बो 3.0 जो अभी फिलाल आपको एलजॉन पे 2,899 मतलब 2900 रुपे करीब में मिल रहा है इसके पर 50 रुपे का कोपन कोड भी देखा था और 300 रुपे का बैंक ओफर क्रेडिट काड ओफर इसके हमेशा चलते रहता है जिस ऐसे बियर ट्रिमर है त्यूसल बीडिवर विडियो में बताने वाला हूं साथी साथ हिस विडियो में में आगे इसकी अन्बॉक्सिंग करूंगा साथी साथ इसको टेश करूंगा और एक रिव्यों दोना एं बताऊंगा वाइए कॉडिंग तू मीदिस इस ओन उन फव प पेलेस्टिक टर्बो कुछ इस तरीके से सामने के तरफ दिखता है जहां पर इसकी ब्रांडिंग देखने मिल जाएगी और साइड में आपको कुछ इसके बॉक्स के साथ अराम से ट्रेम कर सकते हो वी सेफ ली और वन पॉइंट फाय आर का आपको रंटाइम देखने मिल जाता है तो कुछ इस तरीके से डबा दिखता है इसको निकाल लेता हूं मैं एक हफते से यूज कर रहा हूं तो इसको मैंने पहले ही खोल लिया और कुछ इस तरीके से सामने इसको निकाल लेते हैं साइड में अभी फिलाल में और यहां कुछ ट्रिमर देखने मिल जाती है उसके उपर भी बात करूंगा और साथी साथ जैसे मैंने बोला कि आपको एक रीचार्जिंग स्टैंड एकने मिल जाता है और डेफिनिटली बहुत ही रादा शांदार स्टै देखने मिल जाती है दोनों में आप अडिसेबल करके अपने हिसाब से आप हैर कटिंग कर सकते हो और साथी साथ एक यूसबी टू टाइप सी आपको केबल मिल जाता है इसके चार्जिंग के लिए आपको इसका में पावर एडाप्टर नहीं मिलता बॉक्स के अंदर यह च उसके मिल जाती है इसमें यूजर गाइओ दो इंफोमिशन लिखिवी है को परिमर के बारे में और साथी साथ एक वारेंटी कार्ट एगने मिल जाता है जो बहुत ही शांदार है मतलब ग्रीपवीनेस फील करा आती है साइड में इक स्टर डिजाइन दिया गया है जिस वजे से ये और ज़्यादा grippy हो जाता है मतलब आप पकड़ रहे हो तो ज़्यादा गिरेगा विरेगा नहीं एकदम असानी से आप इसको use कर सकते हो साथी साथ इसकी जो body दी गई है वो fully waterproof है IPX7 मतलब outer body इसकी waterproof दी गई है और साथी साथ आपको जब यहाँ पर इसको on करते हो तो देखोगे कि यहाँ पर एक display on हो रहा है जिसमें इसका percentage भी बाता रहा है कि अभी 66% battery बाकी है और यहाँ पर आपको एक LED light देखने मिल रही होगी जहाँ पर आप इसकी मतलब pathfinder light दी गई है जो कि में को और एक बड़ा plus point लगा जो कि मतलब आपके trimming में help करेगी बहुत ज़ादा smart digital display देखने मिल जाती है और रही बाद इसके जो motor है वो ज़ादा आवाज नहीं करती तो इसकी trimming की आवाज है almost 7000 rpm पर इसकी motor घुमती है और एक चीज इसके अंदर आपको देखने मिल जाती है वो है इसके अंदर आपको smart travel lock मिल जाता है मतलब अगर आपसे आप कहीं travel पे जा रहे हो या फिर आप child घर पे हैं तो आप इसको long press करेंगे ना तीन सेकेंड के लिए तो कुछ इस तरीके से आपको एक display की charging दिखाता है और ये बाद में अभी smart lock हो गया मतलब बटन दबने पे भी अभी नहीं चालू होगा मतलब एक दो बार बटन दबाएंगे कोई भी मतलब travel में अगर बाग में बटन दब भी गया तो चालू नहीं होगा इसको वापर चालू करने के लिए आपको तीन सेकेंड टक होल करना पड़ेगा और अगें इट स्टार्ट बहुत असानी से स्टार्ट हो जाता है अब बात करें इसके अंदर आपको 1.5 mm की सेंसिटिव कोम 1.5 mm की सेंसिटिव कोम इसके ट्रिमर पे लगी भी दिख जाती है जो मतलब आपको अगर आप एकदम मतलब सेंसिटिव एरिया है जहां पर आपकी स्किन ओवरलाप करती है तो एकदम असानी से उसके उपर जाता है जो बहुत अच्छी चीज लगी मैं को इसको निकाल लेता हो और मैं तोड़ा सा इसकी ब्लेटती बदेता हुँ होती है लॉंगर इसकी लाइफ होती है जली श dom Partners राब नहीं होती और साथी साथ अगर आपको अंदर से हैरवेर क्लीन करना है इस तरीके से आप निकालके ब्रश के साथ क्लीन कर सकते हो इसके अंदर बहुत ही असान तरीके से दिया गया है इसको क्लीन करना भी और बहुत असान तरीके से लग भी जाता है वापस इस तरीके से वापस लग भी कि इसके अंदर आपको charging देखने मिल जाती है with 600 mh की battery जहां पर ये जो trimmer है वो 90 minutes का run time देता है जो मेरे इसाब से बहुत जहाँ शांधार है और इसको charging तो इसका charging stand दिया है वो भी काफी साथ cool है और एकदम हर तरीकी से काम करता है कैसे भी आप place कर दो बस पीछे से बस lean होना चाहिए जैसे आप place करोगे यह एकदम अच्छे से काम करता है और charging अच्छे से होती है और दो घंटे में अच्छे से चार्ज भी कर देता है मैंने यहां पर इसको laptop से connect करा है आप अपने कोई भी adapter के साथ connect कर सकते हैं और रही बात इसके इंदे जो तीन को मिलती है जो सबस अच्छे से एकदम मतलब स्लाइड होती है और एकदम ऐसा कहीं पर भी ऐसा नहीं लगता कि मतलब एकदम रॉफ हो रहा है एकदम प्रटने जैसा feeling आ रही है एकदम अच्छे से काम करती है और जिस सरी के साब देख सकते हो कि यह blade जहां है इसकी ceramic blades है उसके उपर कितनी उप यह उसवजे से और के साइस का शीफ दिये है इसलिए से स्लाइड होती है साती साथ यह एक्ट्रा दो क्योंब गई है यह ठीमर्स के अंदर दोनों को आप दूनों साइट से अटाच कर सकते हो मतलब दोनों साइट से अब टाच करोगी तो आपको दो-दो आपको इसके को ट्रिम कर सकते हो आप अपनी बीर्ट को भी ट्रिम कर सकते हो वन पॉंट फाइन में बहुत ज्यादा अच्छी थिकनेस है और अगर आपको पहीं जीरो थिकनेस करनी है तो वहां पर आप अपनी ब्लेड के बिना इसको यूज करें और वहां से आप लगबग जीरो के लगी यह ट्रिमर और मेरे हिसाब से एक बहुत ही जादा ओल राउंडर ट्रिमर रहों बोलूंगा मैं और सारे चीजों में चाहे आप अंडरांब में कर रहे हो या पिछे के हैर निकालना है तो बहुत अच्छी से काम करती है और रही बात सबसे बड़ा प्लस पोइंट य मेरे हिसाब से जो आपको यह स्पेसिफिकेशन टू आपको जो यहां पर वैल्यू दे रही है यहां पर जलेट के बॉलेस्टिक टर्बो एक बहुत ही जादा रिकमेंडेट ट्रिमर बन जाता है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दी है आपको अमेजॉन के ल रहे है वीडियो को उनसे रिक्वेश्ट रहेगा कि प्लीज दू लाइक दिस वीडियो और सब्सक्राइब टो मैं चैनल जल्दी मिलते हैं एक नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए स्टे हल्दी स्टे सीज़ाइब आ झाल